हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं स्ट्रेंथ एंड टेम्पटेशन। और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर मन ही मन एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन टेम्पटेशन का कार्ड कहता है कि बहुत एक ऑब्सेसिव, बहुत एक पॉजेसिव सी एनर्जीज़ हैं। होता है ना कभी-कभी हम अपने गोल, अपने मकसद या फिर सक्सेस को लेकर बहुत ऑब्सेसिव हो जाते हैं। हमें लगता है ये चीज़ तो हमें चाहिए ही चाहिए है, सक्सेस तो हमें मिलना ही चाहिए है। और जब भी भी हम आउटकम से बहुत अटैच होते हैं, कहीं एंड रिज़ल्ट के साथ बहुत एक्सपेक्टेशंस बिल्ड करते हैं, तभी कहीं you know हम परेशान भी होते हैं। और कुछ ऐसा ही मन ही मन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं जिसका इम्पैक्ट कहीं सरफेस लेवल की एनर्जीज़ पर भी पड़ रहा है। क्योंकि देखिए सरफेस लेवल के लिए स्ट्रेंथ का कार्ड भी कहीं एक फ्रस्ट्रेशन, एक एंगर, एक गुस्सा होने की बात करता है। लेकिन देखिए जो भी आप महसूस कर रहे हैं, कहीं आप बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली हर चीज़ को डील कर रहे हैं, आप सब्र रख रहे हैं, पेशेंस रख रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि इन्हीं एनर्जीज़ को आप अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। बहुत बोल्डली, बहुत स्ट्रांगली अपफ्रंट होके हर चीज़ को डील कर रहे हैं। और देखिए Capricorns, जब भी भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तो हमें सक्सेस अचीव करने से कोई भी चीज़ नहीं रोक पाती है, क्योंकि देखिए जब हम बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं तो सामने से इशू, मसला जितना भी बड़ा हो वो हमारे सामने छोटा हो जाता है। और जब हम वीक होते हैं तो छोटे-मोटे इश्यूज़, छोटी-मोटी प्रॉब्लम्स भी बहुत बड़ी हो जाती हैं। और इस वीक कहीं अगेन मैं कहूँगी बहुत will power, determination के साथ, करेज के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। और फिर से देखिए ऐसी एनर्जीज़ में आप होंगे तो मसले खुद ब खुद छोटे हो जाएंगे और ये चीज़ें बियॉन्ड the point आपको परेशान नहीं कर पाएंगी। और देखिए जो लोग ऐसी एनर्जीज़ में नहीं हैं उनके लिए गाइडेंस है कि ऐसी एनर्जीज़ में आप ज़रूर रहें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं अवेकनिंग एंड ट्रायम्फ। और देखिए ट्रायम्फ का कार्ड बहुत ही क्लियरली सक्सेस की बात करता है, विक्ट्री की बात करता है। तो पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड किसी भी एरिया में अगर पीछे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी, नहीं तो अदरवाइज़ भी एक सक्सेस आपको मिल रही है, एक विक्ट्री आपको मिल रही है। जो भी लोग आपके आसपास हैं वो काफ़ी आपको अप्रिशिएट कर रहे हैं, आपके एफर्ट्स को रिकग्नाइज़ कर रहे हैं। और इसी वजह से कहीं you know personal front में मन ही मन बहुत you know great आप फील करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए अवेकनिंग का कार्ड कहता है साथ ही साथ एक जागरूकता भी आ रही है, एक एहसास भी हो रहा है। और कहीं you know आप पॉज लेना चाह रहे हैं या ले रहे हैं, आगे बढ़ने से पहले चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं, कहीं चीज़ों को डील करने का, देखने का, समझने का नज़रिया भी आप बदल रहे हैं या फिर बदलना चाह रहे हैं, यानी कि डिफरेंट एंगल से, डिफरेंट तरीके से हर चीज़ को डील कर रहे हैं। एंड इन the process अगर आपको कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस, कुछ एडजस्टमेंट्स करने पड़े तो वो भी आप करने के लिए रेडी दिख रहे हैं या फिर कर रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सीख का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक आप बहुत जल्दबाजी किसी भी चीज़ को लेकर ना करें, इम्पल्सिव ना हो, थोड़ा सा अगेन आप पॉज लें, चीज़ों को समझें, जो कि आप पर्सनल फ्रंट में करते हुए भी दिख रहे हैं। और देखिए थोड़ा सा एक अगेन इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में ज़रूर रहें। क्या आप चाह रहे हैं, क्या आप कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्या आपका गोल है, और कहीं आपके एक्शंस, आपके गोल, आपकी डिज़ायर के साथ अलाइन है या नहीं है, इन चीज़ों के बारे में आप इस वीक ज़रूर सोचें। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए सोलर प्लेक्सस चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।